नमस्कार दोस्तों, welcome to knowledge ABC. मैं हूं निखिल। आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे यूरोप का political map, जिसमें हम लोग जानेंगे यूरोप के सभी कंट्रीज का नेम, लोकेशन और उसकी Capital सिटीज। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये है आपके सामने पूरे वर्ल्ड का map, जिसमें यूरोप का लोकेशन ये आप देख सकते हैं, ये ग्रीन कलर से किया हुआ है। यूरोप पूरी तरह से नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ही लोकेटेड है। पूरे world map में देख लेते हैं यूरोप का लोकेशन। तो ये अपना यूरोप हो गया, मैं आपके लिए जूम कर देता हूँ। ये आप देख सकते हैं ये यूरोप हो गया। यूरोप के नॉर्दर्न साइड में अटलांटिक ओशन हो गया और यूरोप के ईस्टर्न साइड में पूरा रशिया और ये इधर कजाकिस्तान का पार्ट आ जाता है थोड़ा सा। और यूरोप के अगर सदर्न साइड में देखें तो मेडिटेरियन सी हो जाता है और यूरोप के वेस्टर्न साइड में देखें तो अटलांटिक ओशन आ जाता है। तो अब देखते हैं एक एक कंट्री को डिटेल में। तो ये पूरा है आपके सामने यूरोप का map. अब एक एक कंट्री करके देखते हैं बारी बारी से कौन कौन से कंट्री का क्या क्या लोकेशन है। पहले सबसे पहले हम लोग कंट्रीज़ का लोकेशन समझ लेते हैं। तो यूरोप के नॉर्दर्न पार्ट में अगर आ जाते हैं तो यहाँ पे तीन कंट्रीज मिलती है, जिसको याद करने का भी तरीका है, नॉर्वे, स्वीडन और फिनलैंड लाइन से, ठीक है, नॉर्वे, स्वीडन और फिनलैंड। और इसके साथ साथ आप एक कंट्री और देख सकते हैं, डेनमार्क, जो कि मेनलैंड यूरोप से यहाँ से जर्मनी के पास से यहाँ पे लगा हुआ, ठीक है। इसके साथ साथ एक और कंट्री है आइसलैंड। ये पांच कंट्री पहले नॉर्दर्न यूरोप में आ जाती हैं, तो इनको पहले देख लेते हैं। नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड और जर्मनी के साथ लगा हुआ डेनमार्क और इधर आइसलैंड, वेस्ट साइड में आइसलैंड पड़ जाएगा, ठीक है। तो ये पांच कंट्री नॉर्दर्न साइड में बिलोंग करती है यूरोप के, और इसके ऊपर में नॉर्वेजियन सी और, और ऊपर में पूरा आर्कटिक महासागर है ही। तो ये जो पांच कंट्री मैंने अभी बताया, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, डेनमार्क और आइसलैंड, ये Scandinavian Countries के नाम से जाने जाते हैं, क्योंकि इनका जो कल्चर है वो मिलता जुलता है और लोकेशन के हिसाब से इसका नाम Scandinavian Countries कहा जाता है। वहीं ये भी चीज़ जान लें कि जो डेनमार्क है इसी के ही टेरिटरी आती है ग्रीनलैंड, मतलब कि ग्रीनलैंड पॉलिटिकली डेनमार्क के अंदर ही आ जाता है। वैसे अगर ज्योग्राफिकली देखें तो डेनमार्क आ जाता है नॉर्दर्न अमेरिका के अंदर में, ठीक है, लेकिन पॉलिटिकली ये डेनमार्क के अंदर आ जाता है। तो यहाँ पे हमारी पांच Scandinavian Countries हो गई। एक बार फिर से मैं नाम रिपीट कर देता हूँ, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, ठीक है, और इसके साथ आइसलैंड और इधर डेनमार्क। ये पांच कंट्री आ जाती हैं Scandinavian Countries में। अब तो ये Scandinavian Countries हमने देख लिया। अब उसके बाद और थोड़ा सा इसके वेस्ट में आते हैं, तो यहाँ पे दो कंट्री मिलेगी हमें, United Kingdom एंड Ireland, ठीक है। अब इसके बारे में थोड़ा सा आराम से देखते हैं। United Kingdom को समझने से पहले तीन चार यहाँ पे किंगडम है, पहले उसको समझ लेते हैं। तो ये जो पहले जो मेन लैंड ये जो देख रहे हैं, तो इसके जो सबसे साउथ वन साउदर्न पार्ट में इंग्लैंड बिलोंग करता है। तो ये जो बॉर्डर देख रहे हैं यहाँ से ये और ये इधर, ये पूरा जो आइलैंड बिलोंग कर रहा है ये इंग्लैंड हो गया। इसी का अगर वेस्ट में जाएंगे तो वेल्स हो गया, ठीक है।
और इसके अगर इंग्लैंड के नॉर्थ में जाएंगे तो स्कॉटलैंड हो गया। तो यहाँ पे तीन किंगडम बिलोंग करते हैं, ठीक है। इसके साथ साथ एक और किंगडम है नॉर्दर्न आयरलैंड। तो ये चारों किंगडम मिला के United Kingdom नाम से जाने जाते हैं। ये और एक चीज बार बार आता है ब्रिटेन नाम से, तो ब्रिटेन क्या होता है, ग्रेट ब्रिटेन या ब्रिटेन नाम से, तो ये सिर्फ इसमें से नॉर्दर्न आयरलैंड को हम हटा देते हैं। अगर हम सिर्फ रखते हैं इंग्लैंड, वेल्स और स्कॉटलैंड को, मतलब कि ये वाला जो आइलैंड है मेनलैंड इनका, ये अगर रखते हैं तो इसको हम लोग ग्रेट ब्रिटेन के नाम से जानते हैं, ठीक है। और अगर इस ब्रिटेन, ग्रेट ब्रिटेन के साथ हम नॉर्दर्न आयरलैंड को भी ले लेते हैं तो ये बन जाता है United Kingdom, ठीक है। आयरलैंड प्योरली दूसरा कंट्री, इसका नाम है रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड, ठीक है। ये बिल्कुल ही अलग कंट्री है यहाँ पे ये, तो यहाँ पे पूरे ये जो दोनों मिला के United Kingdom और आयरलैंड दोनों को मिला के ब्रिटिश आइलैंड के नाम से जाना जाता है। लेकिन यहाँ पे आयरलैंड एक कम्प्लीटली सोवरेन अलग कंट्री हो गई और इधर में चार किंगडम मिला के, नाम मैं वापस से रिपीट कर देता हूँ, इंग्लैंड, वेल्स, स्कॉटलैंड और नॉर्दर्न आयरलैंड, ये चारों मिला के United Kingdom के नाम से ये जाना जाता है। इन दोनों आइलैंड के जो बीच है आयरलैंड, रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड और जो ग्रेट ब्रिटेन है, इसके बीच में आयरिश सी पड़ जाता है, ठीक है। अब आगे देखते हैं तो यहाँ पे हमने Scandinavian Countries जिसमें पांच कंट्री आते हैं वो भी कंप्लीट कर लिया। उसके बाद United Kingdom और आयरलैंड ये भी ब्रिटिश आइलैंड के अंदर में आ जाते हैं, तो ये भी हमने कंप्लीट कर लिया। अब आ जाते हैं थोड़ा साउथवर्ड में चलते हैं, तो साउथवर्ड में दो कंट्री आ जाते हैं, पुर्तगाल और स्पेन, ठीक है। यहाँ पे इसको Iberian Peninsula के नाम से जाना जाता है और डिटेल में देखते हैं तो बे ऑफ बिस्की और अटलांटिक ओशन, ये फ्रांस और स्पेन के बीच में बे ऑफ बिस्की पड़ गया और इधर बीच में दो कंट्री बिलोंग करते हैं, पुर्तगाल और स्पेन। ये जो पूरा पेनिनसुला है ये आप देख सकते हैं, ये पूरा एक पेनिनसुला है, मतलब तीन साइड से पानी से घिरा हुआ है, इधर नॉर्दर्न साइड में, वेस्टर्न साइड में और सदर्न साइड में। यहाँ से तो फ्रांस के साइड से europe में जुड़ा हुआ है, ठीक है। तीन साइड से इसमें पानी है, तो ये एक पेनिनसुला बन गया और इसका नाम हो गया Iberian Peninsula. Iberian Peninsula पे दो कंट्री बिलोंग करते हैं, स्पेन और पुर्तगाल। तो यहाँ पे हम लोग Scandinavian Countries देख लिया, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, आइसलैंड और डेनमार्क। उसके बाद हम लोग ब्रिटिश आइलैंड मिला के United Kingdom, आयरलैंड दोनों कंट्रीज को देख लिया। उसके बाद Iberian Peninsula का पुर्तगाल और स्पेन ये भी देख लिया, ठीक है। अब और आगे बढ़ते हैं, स्पेन और पुर्तगाल के बाद अगर हम थोड़ा सा नॉर्थ में जाएंगे तो वहाँ पे हमें मिलेगा फ्रांस। फ्रांस से आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे एक कंट्री मिलेगी जर्मनी, ठीक है। तो ये दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट कंट्री है europe के। तो फ्रांस और जर्मनी ये दोनों भी बॉर्डर शेयर करते हैं, ठीक है। और इस दोनों कंट्री के बीच में आप देखेंगे तीन कंट्रीज और पड़ती हैं, छोटी छोटी तीनों कंट्री है। सबसे पहले देखते हैं Luxembourg. Luxembourg purely land landlock country है, मतलब कि ये जो चारों ओर से किसी भी तरह से समुद्र से नहीं टच है, ये चारों ओर से लैंड से ही टच है। और भी कंट्रीज अभी मिलेंगी europe में कि जो कि लैंडलॉक है, ठीक है। उसके बाद लग्जमबर्ग तो हो गया फ्रांस और जर्मनी के बीच में। उसके बाद और थोड़ा सा इसके नॉर्थ में जाएंगे तो मिलेगा हमें बेल्जियम, ठीक है, जो कि ये भी दोनों के साथ बॉर्डर शेयर करता है, फ्रांस और जर्मनी के साथ, लेकिन ये लैंडलॉक नहीं है, ये सी से कनेक्टेड है, ठीक है। और अगर थोड़ा बेल्जियम के भी नॉर्थ में जाएंगे तो हमें मिलेगा नीदरलैंड। नीदरलैंड फ्रांस के साथ बॉर्डर शेयर नहीं करता है, ये नीदरलैंड सिर्फ जर्मनी के साथ बॉर्डर शेयर करता है। तो यहाँ पे ये वाला जर्मनी, फ्रांस, नीदरलैंड, बेल्जियम और लग्जमबर्ग भी हमारा कंप्लीट हो गया। उसके बाद और तो हम जर्मनी के ऊपर हम लोग देख ही चुके हैं डेनमार्क, वो तो Scandinavian Countries में आ गया। अब जर्मनी और फ्रांस के नीचे एक और साउथ में चलते हैं तो यहाँ पे एक और कंट्री पड़ती है स्विट्जरलैंड। ये भी लैंडलॉक कंट्री है स्विट्जरलैंड भी। और स्विट्जरलैंड और उसके बगल में एक छोटी सी और कंट्री आपको दिख रही होगी लेटेंस्टीन। लेटेंस्टीन भी एक डबल लैंडलॉक्ड कंट्री है। बाकी सब तो लैंडलॉक्ड कंट्री जैसे स्विट्जरलैंड हो गया, लग्जमबर्ग हो गया, ये तो लैंडलॉक कंट्री है। लेटेंस्टीन डबल लैंडलॉक्ड कंट्री है। डबल लैंडलॉक्ड लैंडलॉक कंट्री का मतलब हो गया कि जो वैसे कंट्रियों से घिरा हुआ है जो खुद भी एक लैंडलॉक कंट्री है। आप देख सकते हैं लेटेंस्टीन है, ये एक तरफ से स्विट्जरलैंड और एक तरफ से ऑस्ट्रिया से घिरा हुआ है और दोनों ही लैंडलॉक कंट्री है, ठीक है। एक और कंट्री यहाँ पे रह गया, फ्रांस और स्पेन के बीच में एक और कंट्री पड़ता है एंडोरा। ये भी छोटी सी कंट्री है, ये भी लैंडलॉक कंट्री है। स्विट्जरलैंड हमने देख लिया, लेटेंस्टीन देख लिया। उसके बाद आप स्विट्जरलैंड के और साउथ में आएंगे तो हमें एक कंट्री मिलेगी इटली, ठीक है। ये पूरी इटली, येलो कलर का जो पूरा दिख रहा है ये इटली है, इटली हो गया, ठीक है। इटली के साथ दो आइलैंड और एसोसिएटेड, मतलब कि इटली का ही पार्ट है, एक है सर्देनिया और सिसिली, ये दोनों आइलैंड भी इटली को ही बिलोंग करते हैं। अब इटली के अंदर भी दो और छोटे छोटे कंट्री है, ठीक है। पहला हो गया सेंट मेरिनो, ये भी एक छोटी सी कंट्री है, सिटी स्टेट्स के है, जो कि बहुत ही smallest, one of the smallest country है europe की। उसके साथ जो वेटिकन सिटी है, होली सी जिसके नाम से आता है, वो भी हो गया इटली के। इटली के नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में सेंट मेरिनो पड़ जाएगा और इटली के साउथ वेस्टर्न कोस्ट पे वेटिकन सिटी पड़ जाएगा। तो ये दोनों कंट्री भी इटली में ही बिलोंग करते हैं। उसके साथ एक और छोटी सी कंट्री पड़ती है मोनाको, ये भी सिटी स्टेट है, एक छोटी सी कंट्री यहाँ पे पड़ जाती है मोनाको, ठीक है। और जो ये क्रोशिया आइलैंड देख रहे हैं ये तो फ्रांस को ही बिलोंग करता है, ये अलग से कंट्री नहीं है, फ्रांस को ही बिलोंग करता है। तो यहाँ पे हमने देख लिया सारी कंट्री। उसके बाद इटली से अगर थोड़ा सा और नीचे चलते हैं तो एक छोटी सी कंट्री है माल्टा, एक छोटी सी कंट्री ये माल्टा, ये पूरी तरह से समुद्र से आइलैंड है, आइलैंड में चारों तरफ समुद्र से ही घिरी हुई है, ये माल्टा कंट्री बिलोंग करती है। अब फिर आ जाते हैं अपने मेन लैंड पे। तो हमने यहाँ पे देख लिया Germany, France, Belgium, Netherland, Luxembourg, Italy, उसके साथ साथ जो छोटे छोटे सिटी स्टेट्स हैं मोनाको, सेंट मेरिनो, वेटिकन, ये सब भी हम लोग देख लिया। अब आ जाते हैं स्विट्जरलैंड से ईस्टर्न पार्ट में, तो वहाँ पे एक कंट्री पड़ती है ऑस्ट्रिया, और ऑस्ट्रिया के अगर नॉर्दर्न साइड में जाएंगे तो हमें मिलेगा चेक रिपब्लिक, ठीक है। और चेक रिपब्लिक से भी अगर नॉर्दर्न साइड में जाएंगे तो हमें मिलेगा पोलैंड। अब फिर आ जाते हैं अपने ऑस्ट्रिया पे, तो ऑस्ट्रिया के ईस्टर्न साइड पे पड़ जाएगा हंगरी और चेक रिपब्लिक के ईस्टर्न साइड में पड़ जाएगा स्लोवाकिया, ठीक है। तो यहाँ पे जो पांच है ये सेंट्रल european countries में आ जाते हैं, check Republic, Austria, Slovakia, Hungary, Poland, ये सब सेंट्रल में आ जाते हैं। तो यहाँ तक हमने देख लिया। अब थोड़ा सा नॉर्दर्न साइड में चलते हैं।
तो नॉर्दर्न साइड में देखा जाए तो फिर से ये तो Scandinavian Countries थी, उसके नीचे एक तीन कंट्री का एक ग्रुप बिलोंग करता है, इस्टोनिया, लिथुआनिया और लिथुआनिया। ये तीन कंट्री बाल्टिक कंट्री के नाम से जानी जाती है। अभी और देखेंगे इसके बारे में। तो ये कंट्री यहाँ पे हो गई। और इसी से साउथ में और पोलैंड के ईस्ट में अगर देखेंगे तो बेलारूस बिलोंग करता है, और बेलारूस के अगर साउथ में जाएंगे तो यूक्रेन, ठीक है, ये कंट्री हो गई। और यूक्रेन के बाद आ जाता है एक छोटी सी लैंडलॉक कंट्री है मोल्डोवा। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे जो कंट्री है Estonia, Latvia, Lithuania, Belarus, Ukraine और मोल्डोवो, ये फॉर्मर यूएसएसआर का ही पार्ट है। इसके साइड ईस्टर्न साइड में आप देख सकते हैं रशिया है पूरा, तो रशिया भी यूरोप में ही आ जाता है। मैंने एशिया वाले मैप में बताया था कि कैपिटल सिटी जिस कॉन्टिनेंट में बिलोंग कर जाती है तो उसको, उस देश को उसी कॉन्टिनेंट में रखा जाता है। तो रशिया का तो मेजर हिस्सा तो एशिया में ही पड़ता है, अगर लैंड एरिया का देखा जाए तो मेजर हिस्सा तो एशिया में पड़ता है, लेकिन इसकी कैपिटल, कैपिटल सिटी मॉस्को तो पड़ जाती है यूरोप में, इसको यूरोप में कंसिडर्ड किया जाता है रशिया को, ठीक है। तो ये जो Estonia, Latvia, Lithuania, Belarus, Ukraine, Moldova, ये भी पार्ट थे फॉर्मर यूएसएसआर के। तो 1991 में जब यूएसएसआर टूटा तो ये अलग-अलग इंडिपेंडेंट कंट्री बन गए थे, ठीक है। एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, ये जो बाल्टिक कंट्री है एस्टोनिया, लतविया, लिथुआनिया और इधर जो पोलैंड है, ये तीनों और ये लिथुआनिया और पोलैंड के बीच में एक छोटा सा लैंड हिस्सा रशिया लिखा हुआ, तो ये रशिया का ही पार्ट है। तो रशिया ये दो भाग में है, इधर में बीच में अलग अलग कंट्री इंडिपेंडेंट कंट्री है, लेकिन रशिया का ये पार्ट भी है जो कि बाल्टिक सी को लगता है, ठीक है। अब तो इधर नॉर्दर्न साइड का हो गया, इधर ईस्टर्न साइड में रशिया हो गया, ये भी हमने कंप्लीट कर लिया, यूक्रेन भी देख लिया। अब आ जाते हैं अब थोड़ा साउथ में। अब यहाँ पे थोड़ी टफ है थोड़ा सा, लेकिन आप ध्यान से देखिएगा तो सब समझ में आ जाएगा, बहुत आसान है। तो यहाँ तक हम लोग देख लिया था, इटली देख लिया था, ऑस्ट्रिया हंगरी, रोमा, ऑस्ट्रिया हंगरी तक देख लिया था। अब आप थोड़ा सा साउथ में आते हैं, यहाँ पे साउथ में चलते हैं तो ऑस्ट्रिया के साउथ में स्लोवेनिया पड़ता है, ठीक है। और उसके भी साउथ में अगर आएंगे तो क्रोएशिया, ठीक है। और क्रोएशिया से भी अगर साउथ में जाएंगे तो बोस्निया हर्जेगोविना ये कंट्री पड़ती है। बोस्निया हर्जेगोविना दो अलग अलग नाम नहीं, मिला के एक ही कंट्री है, ये लंबा नाम है इनका, दो लेटर्स में नाम है। उसके बाद और अगर साउथ में आएंगे तो मोंटेनेग्रो, ठीक है। उसके बाद और अगर साउथ में आएंगे तो अल्बेनिया, और उसके भी साउथ में आएंगे तो ग्रीस। एक बार फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ, ऑस्ट्रिया के जैसे ही साउथ में आएंगे तो Slovenia, Croatia, Bosnia Herzegovina, Montenegro, Albania, Greece, ठीक है। अब फिर से आते हैं अब हंगरी, हंगरी के नीचे से। अब आपको इस तरह से देखने में आपको समझ में आ जाएगा पूरा कंट्री। अब हंगरी से नीचे चलेंगे तो हंगरी से नीचे आ जाएगा सर्बिया, नॉर्थ मैसेडोनिया, उसके बाद फिर से ग्रीस आ जाता है। और उसके बाद अब और भी ईस्ट में जाके, अब फिर ईस्ट में जाके फिर साउथ की ओर चलेंगे तो फिर अब रोमानिया और बुल्गारिया, ये दो कंट्री है। यहाँ पे एक छोटा सा कंट्री आप देख रहे होंगे कोसोवो। कोसोवो को बहुत सारी कंट्रीज रिकॉग्नाइज करती है, बहुत सारी कंट्रीज रिकॉग्नाइज नहीं करती है, लेकिन मैं तो यूएन के हिसाब से चल रहा हूँ, तो यूएन के हिसाब से 44 कंट्री लिस्टेड है जिसमें कोसोवो को लिस्टिंग नहीं है, ठीक है। तो कोसोवो एक, एक टाइम पहले सर्बिया का ही पार्ट था, लेकिन अभी फ़िलहाल एक इंडिपेंडेंट कंट्री है, लेकिन मान्यता प्राप्त नहीं, इंडिया के द्वारा भी इसको मान्यता नहीं दिया गया, लेकिन यूएस यूएस के द्वारा तो मान्यता है इसको, लेकिन कुछ कंट्री के द्वारा मान्यता है, कुछ के द्वारा नहीं है, तो इसको हम कंसिडर नहीं करेंगे यहाँ के लिए। लेकिन अगर आप रियल में चेक कीजिएगा तो ये कंट्री तो एग्जिस्ट करती है, लेकिन यहाँ पे हम सर्बिया को ही एक कंट्री मान के चलेंगे, कोसोवो को हम डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि हम यूएन के हिसाब से चलेंगे, और इंडिया भी कोसोवो को रिकॉग्नाइज नहीं करता है। तो एक बार फिर से यहाँ पर रिपीट कर लेते हैं। ऑस्ट्रिया हंगरी तो हम लोग देख लिए थे सेंट्रल european countries में। अब ऑस्ट्रिया का अगर हम साउथ में चलेंगे तो Slovenia, Croatia, Bosnia Herzegovina, Montenegro, Albania, Greece, ये जो इसके जो वेस्टर्न कोर्ट्स है वहाँ पे ये लगे हुए कंट्री है, सब लगते हैं सी से, मतलब कि कोई भी लैंडलॉक कंट्री नहीं है। तो ऑस्ट्रिया हो गया। अब हंगरी के नीचे से चलते हैं, हंगरी के बाद हो गया सर्बिया, नॉर्थ मैसेडोनिया, फिर तो ग्रीस आ जा रहा है, ठीक है। दो कंट्री यहाँ पे हो गए, और फिर हंगरी के और जो थोड़ा साउथ से लेकर नीचे चलते हैं तो रोमानिया, बुल्गारिया, तो ये सारे कंट्री Balkan countries के नाम से जाने जाते हैं। अभी और आगे डिटेल में मैं एक कंट्री का लिस्टिंग कर दूंगा। तो यहाँ पे हो जाते हैं सारे 44 कंट्रीज कंप्लीट europe के। एक बार हम लोग फिर से रिवीजन के लिए एक बार फटाफट फिर से देख लेते हैं कि आप लोग को याद हो जाए कौन कौन सी कंट्री है। तो नॉर्दर्न साइड में देखेंगे तो नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, ये तीन कंट्री, उसके साथ साथ लगा हुआ डेनमार्क हो गया, जबकि डेनमार्क लगता नहीं है इनके साथ, लैंड बॉर्डर नहीं शेयर करता, बीच में सी है, लेकिन डेनमार्क और आइसलैंड, ये पांच कंट्री Scandinavian Countries में आ गए। उसके वेस्ट में चलेंगे United Kingdom और आयरलैंड हो गए, और अगर थोड़ा साउथ में चलते हैं तो स्पेन, पुर्तगाल हो गया, ठीक है। उसके बाद अब हम मेन लैंड से स्टार्ट करेंगे, फ्रांस हो गया और जर्मनी हो गया। जर्मनी और फ्रांस के बीच में तीन कंट्रीज आ जाएंगे, लग्जमबर्ग, बेल्जियम, नीदरलैंड, ठीक है। उसके बाद अगर हम थोड़ा सा ईस्टर्न साइड में चलते हैं तो जर्मनी के ईस्टर्न साइड में हो जाएगा पोलैंड। उसके बाद जो रशिया के जो ईस्टर्न मोस्ट पार्ट में तो पूरा रशिया ही बिलोंग करता है। उसके बाद जो इसके साथ लगे हुए तीन कंट्रीज हैं, Baltic country, Estonia, Latvia, Lithuania, ठीक है। उसके बाद अगर साउथ में चलेंगे तो बेलारूस, यूक्रेन, मोल्डोवो, ये कंट्रीज हो गए। उसके बाद अब जर्मनी, पोलैंड तो हम लोग देख लिए थे। अब जर्मनी पोलैंड के बाद अगर थोड़ा साउथ में जाएंगे तो चेक रिपब्लिक, स्लोवाकिया, ऑस्ट्रिया, ठीक है। और उधर से जर्मनी के नीचे और फ्रांस के बीच में पड़ जाएगा स्विट्जरलैंड, और स्विट्जरलैंड और ऑस्ट्रिया के बीच में लिechtenstein। अब हम साउदर्न पार्ट में चलते हैं तो इटली और उसके नीचे माल्टा, ठीक है। अब यहाँ पे तो ऑस्ट्रिया हंगरी हम लोग देख लिए थे, तो ऑस्ट्रिया हंगरी के अब नीचे चलेंगे। ऑस्ट्रिया के नीचे Slovenia, Croatia, Bosnia Herzegovina, Montenegro, Albania, Greece, ठीक है। उसी तरह हंगरी के नीचे साउथ में चलेंगे तो सर्बिया, नॉर्थ मैसिडोनिया, रोमानिया और बुल्गारिया, ये कंट्री बिलोंग कर जाते हैं Balkan countries में। तो इस तरह से ये कंट्रीज़ कंप्लीट हुए और जो छोटे छोटे सिटी स्टेट्स है ये भी कंट्री में ही बिलोंग करते हैं। सेंट मेरिनो, वेटिकन, इटली के नॉर्दर्न साइड में हो जाएगा सेंट मेरिनो और सदर्न साइड में वेटिकन सिटी, और इटली का एकदम जो जो फ्रांस का जो बीच का जो जो बॉर्डर एरिया लगता है वहाँ पे जो कोस्टल पार्ट है वहाँ पे मोनाको, ठीक है। और फ्रांस और स्पेन के बीच में एंडोरा। अब जैसा कि मैंने बताया था कि तीन कंट्री इटली के आसपास हैं। इटली के नॉर्दर्न साइड में सेंट मेरिनो, एक वापस पूरा इटली, और इटली के सदर्न साइड में वेटिकन सिटी, जिसको होली सी के नाम से भी जाना जाता है। तो ये तीनों कंट्री Italian Peninsula पे बिलोंग करते हैं। तो Italian Peninsula जो ये पूरा देख रहे हैं, इटली जो है ये पेनिनसुला है, इसके जो तीन साइड से ये भी समुद्र से घिरा हुआ है। तो इस Italian Peninsula पे तीन कंट्री बिलोंग करते हैं, इटली, सेंट मेरिनो और वेटिकन सिटी। Baltic Countries को देख लेते हैं तो बाल्टिक कंट्री तो मैंने बताया था, इस्टोनिया, लिथुआनिया और लिथुआनिया, ये तीनों कंट्री बाल्टिक कंट्री में आ जाते हैं। फॉर्मर यूएसएसआर के पार्ट थे ये तीनों, अभी इंडिपेंडेंट कंट्री है। उसके बाद आप Balkan countries पे आ जाते हैं। तो ये मैंने एक डॉट बना दिया, ब्लैक बॉर्डर बना दिया, इसके जितने साउथ में जितने कंट्रीज हैं तो वो सब Balkan countries में आ जाते हैं। तो वही एक बार फिर से देख लेते हैं, जैसे हम लोग मैंने बताया था याद करने का तरीका। ऑस्ट्रिया के साउथ से चलेंगे, Slovenia, Croatia, Bosnia Herzegovina, Montenegro, Albania, Greece, ठीक है। उसके बाद हंगरी के साउथ से चलेंगे तो सर्बिया, मैसिड-, नॉर्थ मैसेडोनिया और रोमानिया और बुल्गारिया, ये सारे कंट्रीज बिलोंग कर जाते हैं Balkan countries में। अब ये europe का सब डिवीज़न देख लेते हैं तो ये कहीं कहीं चेंज भी होता है, लेकिन मेनली जो है ये इस ढंग से इसको बांटा गया है। नॉर्दर्न europe की बात करें तो ये सब जो कंट्री है ब्लू लाइन में, ये आप नॉर्दर्न बिलोंग, नॉर्दर्न europe को बिलोंग करते हैं। वही Scandinavian Countries जो है वो नॉर्दर्न europe में बिलोंग करते हैं। वेस्टर्न europe कंट्रीज की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे इंग्लैंड, आयरलैंड हो गया, उसके साथ साथ फ्रांस हो गया, लग्जमबर्ग, बेल्जियम, नीदरलैंड, ये सब कंट्रीज वेस्टर्न europe में बिलोंग करते हैं। ग्रीन लाइन, ग्रीन जो कलर किया हुआ ये आप देख सकते हैं। उसका सेंट्रल europe की हम बात करें तो सेंट्रल europe में आपको मैंने कंट्रीज बताया था, तो ये सारे कंट्रीज इसमें सेंट्रल europe में आ जाते हैं। उसी तरह सदर्न europe की बात करें तो इटली वाला आ जाता है, कहीं कहीं ग्रीस को बाल्कन्स में ले लेता है तो नहीं भी कंसिडर करता है, लेकिन ज्योग्राफिकल फिजिकल जो डिवीजन किया गया उस हिसाब से ग्रीस को भी ले लेता है सदर्न वाला पार्ट में, सदर्न europe के पार्ट में। अब साउथ ईस्टर्न europe का देख लेते हैं। साउथ ईस्टर्न europe में जो है आप कलर देख सकते हैं, ये वाला जितने बाल, बाल, Balkan countries हैं वो सब इसमें साउथ ईस्टर्न europe में आ जाते हैं। उसके बाद आ जाता है साउथ वेस्टर्न europe, तो Iberian Peninsula वाले जो कंट्रीज हो गए स्पेन और पुर्तगाल, ये सब आ जाएंगे साउथ वेस्टर्न europe में। अब आ जाएगा ईस्टर्न europe, तो ईस्टर्न europe में वो जो आप जितने भी फॉर्मर यूएसएसआर के पार्ट थे, यूक्रेन, लतविया, लिथुआनिया, बेलारूस, ये सब बिलोंग कर जाएंगे, और रशिया, ये सब बिलोंग कर जाएंगे ईस्टर्न europe में।
और जहाँ तक तुर्की का बात है तो तुर्की जो है वो बोथ कॉन्टिनेंट में बिलोंग करता है, लेकिन इसकी कैपिटल सिटी अंकारा तो ये एशिया में है, तो ये एशिया वाले map में मैंने बताया था कि ये तो एशिया में ही मैंने कवर कर दिया, लेकिन इसका भी थोड़ा सा पार्ट इसमें बिलोंग करता है। तो ये इस तरह से हम लोग का पूरा europe के सारी कंट्रीज़ को हमने देख लिया। अब europe के कंट्रीज़ और उसके कैपिटल्स को भी देख लेते हैं बारी बारी से करके। तो स्टार्ट करते हैं तो कंट्रीज़ और कैपिटल को लेके। तो अपना जो पैटर्न है उसी पैटर्न पे हम लोग चलेंगे। सबसे पहले इस पांच कंट्रीज़ को देखेंगे, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, डेनमार्क और आइसलैंड। अब सबका कैपिटल देखते चलते हैं। तो नॉर्वे का कैपिटल हो गया ओस्लो, ठीक है, नॉर्वे ओस्लो। स्वीडन का कैपिटल हो गया स्टॉकहोम और फिनलैंड का कैपिटल हो गया हेलसिंकी, ठीक है। ये तीनों का कैपिटल हो गया, नॉर्वे का ओस्लो, स्वीडन का स्टॉकहोम, फिनलैंड का हेलसिंकी और डेनमार्क का कैपिटल हो गया कोपेनहेगन, ठीक है। और वहीं आइसलैंड की बात करें तो आइसलैंड का कैपिटल हो गया रेकजाविक। अब आते हैं अपने United Kingdom. United Kingdom तो आप लोग कैपिटल जानते ही होंगे, लंदन हो गया, और आयरलैंड का कैपिटल हो गया डबलिन, ठीक है। अब थोड़ा साउथ में चलते हैं, पुर्तगाल का कैपिटल हो गया लिस्बन, स्पेन का कैपिटल हो गया मैड्रिड। एंडोरा तो सिटी स्टेट है, एंडोरा कैपिटल एंडोरा ही है, ठीक है। उसके बाद आप आ जाते हैं फ्रांस में, तो फ्रांस का कैपिटल पेरिस और उसी के बगल में जर्मनी है, तो जर्मनी का कैपिटल बर्लिन। और जो दोनों के बीच में जो लग्जमबर्ग कंट्री है, तो लग्जमबर्ग भी सिटी स्टेट है, तो लग्जमबर्ग ही का कैपिटल लग्जमबर्ग ही है। इतना ही छोटा सा कंट्री है तो उसका कैपिटल सिटी होता नहीं है, जिसको सिटी स्टेट के नाम से भी जाना जाता है। तो इस लग्जमबर्ग का कैपिटल लग्जमबर्ग ही हो गया। और बेल्जियम का कैपिटल ब्रुसेल्स और नीदरलैंड का कैपिटल एम्स्टर्डम। वही अब थोड़ा साउथ में आ जाते हैं तो स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड का कैपिटल हो गया बर्न। उसके बीच में जो एक कंट्री पड़ता है लिechtenstein का कैपिटल वाडूज है, ठीक है। इसमें लिखा नहीं है map में, लेकिन इसका मैं बता दे रहा हूँ, लिechtenstein का कैपिटल वाडूज है। उसके बाद आ जाते हैं पोलैंड से, तो पोलैंड का कैपिटल हो गया वारसॉ, ठीक है। और उसके ऊपर में चलेंगे तो लिथुआनिया, लिथुआनिया का कैपिटल विल्नियस, लतविया का रीगा और एस्टोनिया का तालिन। पोलैंड तो हमने देख लिया था, पोलैंड का कैपिटल वारसॉ। और उसके बाद हम देखेंगे बेलारूस, बेलारूस का कैपिटल हो गया मिनिस्क और यूक्रेन का कैपिटल कीव और मोल्डोवा का कैपिटल चिसियानो, ठीक है। और उसके बाद आ जाते हैं अपने सेंट्रल europe पे, तो सेंट्रल europe में चेक रिपब्लिक का कैपिटल हो गया परगुई और स्लोवाकिया का कैपिटल हो गया ब्रतिस्लावा और हंगरी का कैपिटल हो गया बुडापेस्ट। स्लोवाकिया का ब्रतिस्लावा और हंगरी का बुडापेस्ट। उसके बाद आते हैं अपने ऑस्ट्रिया पर, ऑस्ट्रिया का कैपिटल वियना। और फिर अब इटली का देख लेते हो तो इटली का कैपिटल भी आप लोग जानते होंगे, रोम हो गया। और इधर जो साउथ में पार्ट में जो आइलैंड कंट्री है माल्टा, माल्टा का कैपिटल हो गया वेलेटा, ठीक है। अब आ जाते हैं अपने Balkan countries पे, तो Balkan countries के अगर बात करें तो वैसे ही चलते हैं, स्लोवेनिया का लुब्लियाना, ठीक है, स्लोवेनिया का कैपिटल लुब्लियाना हो गया। उसका क्रोएशिया का जाग्रेब और बोस्निया हर्जेगोविना का कैपिटल हो गया सरजावो और ये मोंटेनेग्रो का कैपिटल हो गया पोडगोरिका, और अल्बेनिया का कैपिटल हो गया तिराना, ठीक है। और सबसे साउथ में पड़ जाएगा आपका ग्रीस, ग्रीस का कैपिटल हो गया एथेंस, ये देख सकते हैं एथेंस। उसके बाद अब आ जाते हैं हंगरी से, हंगरी से फिर चलते हैं साउथ में, तो सर्बिया, सर्बिया का कैपिटल हो गया बेलग्रेड। उसके बाद नॉर्थ मैसेडोनिया, नॉर्थ मैसेडोनिया का कैपिटल हो गया स्कोपेज। और इधर फिर दो कंट्री और बच गई, रोमानिया का कैपिटल बुचारेस्ट और बुल्गारिया का सोफिया। और रशिया का कैपिटल तो आप लोग जानते ही हैं मॉस्को। अब जो छोटे छोटे सिटी स्टेट बच, सिटी स्टेट बच गए उसका कैपिटल देख लेते हैं। तो रोम, रोम के, के अंदर में ही बिलोंग कर, रोम जो कैपिटल है इटली का, इसके अंदर में ही बिलोंग करता है वेटिकन सिटी, जिसको होली सी के नाम से जाना जाता है। तो वेटिकन सिटी का capital city, capital Vatican city ही है, ठीक है। उसी तरह सैन मेरिनो, सैन मेरिनो का कैपिटल सैन मेरिनो ही है। उसके बाद मोनाको पड़ गया, तो मोनाको का भी कैपिटल मोनाको। फिर अंडोरा हो गया, अंडोरा का भी कैपिटल अंडोरा। लेकिन एक लेचेंस्टीन है, लेचेंस्टीन का कैपिटल है वाडूज। तो ये सारे यूरोप के कंट्रीज के कैपिटल के नाम भी मैंने बता दिए। तो कैसा लगा वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में।